Students, आपने Macroeconomics में पढ़ा होगा कि net से gross पे आने पे plus depreciation, gross से net पे जाने पे minus depreciation, इसके पीछे reason जानते हैं. आपने 5 साल पहले बहुत अच्छी से गाड़ी आपने खरीदी जिसकी वर्थी 10 लाग, वो थी उसकी gross value, that is the actual value. अब आपने 5 साल अपनी गाड़ी को पूरी तरीके से यूज किया, उसे consume किया, आपने fixed asset को और अब आपका मन भरा और आपने चाहा है इस गाड़ी को बेचते हैं. तो आपने अब market गए और आपने देखा इसकी जो market value घटके वो कितनी हो गई है, 2 लाग, इसका मतलब जो difference है, 10 और 2 का, that is, equals to depreciation, which is also known as, in economics, consumption of fixed capital, ऐसे ही और conversions चानने के लिए, national income के, download the app now.